जैसा कि थंबनेल को देख करके आप जान चुके हैं कि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस Mhow से आर्मी रैली भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो इसमें कौन कौन से पद हैं, किस पद के लिए क्या शैक्षणिक योग्यता मांगी गई है, इसके लिए आयु सीमा क्या रहेगी, कब से कब तक ऑनलाइन Registration किए जाएंगे, तो इसके बारे में कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में दूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें ताकि जितने भी वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये नोटिफिकेशन है army recruiting office Mhow Madhya Pradesh से। यहाँ पर लिखा हुआ है army recruitment rally at Kushabhau Thakre stadium Dewas Madhya Pradesh. From यहाँ पर है 20 मार्च 2021 से 30 मार्च 2021 तक ये रैली आयोजित की जाएगी। यहाँ पर दिया गया है कि इसके लिए केवल मेल कैंडिडेट ही एलिजिबल रहेंगे। आगरमालवा, अलीराजपुर, बड़वानी, बुरहानपुर, देवास, धार, इंदौर, झाबुआ, खंडवा, खरगोन, मंदसौर, नीमच, रतलाम, शाजापुर और उज्जैन जिले के, जो कि मध्य प्रदेश से ही रहेंगे। 20 मार्च 2021 से 30 मार्च 2021 तक कुशाभाऊ ठाकरे स्टेडियम देवास मध्य प्रदेश में आर्मी रैली भर्ती आयोजित की जाएगी। इसके लिए ऑनलाइन Registration अनिवार्य है, जो कि 20 जनवरी 2021 से 5 मार्च 2021 तक ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। 6 मार्च 2021 से 15 मार्च 2021 तक ईमेल के थ्रू आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे यहाँ पर कैटेगरी दिया हुआ है, एज दिया हुआ है और इसके लिए मिनिमम फिजिकल QR दिया हुआ है और educational क्वालिफिकेशन दिया हुआ है। सोल्जर जनरल ड्यूटी का जो पद है इसके लिए 17.5 वर्ष से 21 वर्ष आयु सीमा रखी गई है, यानी कि आपकी जन्मतिथि 1 अक्टूबर 1999 से 1 अप्रैल 2003 के बीच में है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हाइट रखी गई है 168 सेंटीमीटर, वेट यहाँ पर है 50 किलोग्राम, चेस्ट यहाँ पर है 77, 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए। educational क्वालिफिकेशन यहाँ पर दिया हुआ है 10th पास होना चाहिए कम से कम 45% अंकों के साथ और प्रत्येक सब्जेक्ट में कम से कम 33% हो। दूसरा यहाँ पर दिया हुआ है soldier general duty schedule tribe candidate के लिए, इसके लिए भी एज सेम ही है। हाइट यहाँ पर 162 सेंटीमीटर, वेट यहाँ पर 48 किलोग्राम रहेगा तो भी चलेगा। Soldier clerk store keeper technical के लिए आयु सीमा 17.5 वर्ष से 23 वर्ष तक, हाइट 162 सेंटीमीटर और वेट 50 किलोग्राम। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर है 10+2 इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, यानी कि आपको 12वीं पास होना चाहिए आर्ट्स, कॉमर्स या फिर साइंस में कम से कम 60% अंकों के साथ, और साथ में आपका अंग्रेजी, मैथ, अकाउंट, बुक कीपिंग में 12वीं में एक सब्जेक्ट होना अनिवार्य है और इसमें आपका कम से कम 50% अंक आए हों। अगला पोस्ट दिया हुआ है सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट, AMC nursing assistant bed का यहाँ पर आयु सीमा है 17.5 वर्ष से 23 वर्ष तक। इसके लिए जन्मतिथि 1 अक्टूबर 1997 से 1 अप्रैल 2003 मांगी गई है। इसके लिए हाइट यहाँ पर 167 centimetre, weight 50 kilogram, chest same ही है 77 सेंटीमीटर और प्लस 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर है 10+2 इंटरमीडिएट पास होना चाहिए साइंस में, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और अंग्रेजी में कम से कम 50% अंक आए हों, या फिर 10+2 इंटरमीडिएट आप साइंस से पास किए हों, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट में कम से कम 50% अंक हों। अगला पोस्ट यहाँ पर दिया हुआ है soldier technical and soldier technical aviation ammunition examiner का यहाँ पर 17.5 से 23 वर्ष आयु सीमा है। 1 अक्टूबर 1997 से 1 अप्रैल 2003 के बीच में आपकी जन्मतिथि होनी चाहिए। हाइट यहाँ पर 167 सेंटीमीटर मांगी गई है, वेट 50 किलोग्राम, चेस्ट यहाँ पर 76 सेंटीमीटर प्लस 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर है 10+2 यानी कि 12वीं पास होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश में कम से कम 50% अंकों के साथ। अगला पोस्ट यहाँ पर है सोल्जर ट्रेडमैन 8th पास के लिए आयु सीमा है 17.5 से 23 वर्ष, 1 अक्टूबर 1997 से 1 अप्रैल 2003 के बीच में जन्मतिथि होनी चाहिए। Height 168 centimetre, weight 48 kilogram, chest same ही है 76 से प्लस 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन। यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता केवल 8वीं पास किए हैं आप कम से कम 33% अंकों के साथ तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगला है सोल्जर ट्रेडमैन 10th पास के लिए, इसके लिए भी आयु सीमा सेम ही है 17.5 से 23 वर्ष। जन्मतिथि 1 अक्टूबर 1997 से 1 अप्रैल 2003 के बीच में होना चाहिए। हाइट और वेट सेम ही है 168 सेंटीमीटर, चेस्ट भी सेम ही है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता है कम से कम आपको 10वीं पास होना चाहिए, कम से कम 33% अंकों के साथ। नीचे रिलैक्सेशन इन फिजिकल स्टैंडर्ड्स में दिया हुआ है, इधर कैटेगरी दिया हुआ है, हाइट यानी कि कितनी हाइट छूट रहेगी, चेस्ट कितनी छूट रहेगी और वेट कितनी छूट रहेगी। यहाँ पर दिया हुआ है जैसे सर्विसमैन के पुत्र या एक्स सर्विसमैन या फिर बार विडोज या एक्स सर्विसमैन के लिए हाइट में 2 सेंटीमीटर की छूट रहेगी, चेस्ट में 1 सेंटीमीटर और वेट में 2 किलोग्राम की छूट रहेगी। इसी प्रकार से और यहाँ पर कैटेगरी दिया हुआ है, आप इसको आसानी से देख सकते हैं। नीचे यहाँ पर physical fitness test rally site पर दिया गया है, 1.6 किलोमीटर दौड़ आपको कंप्लीट करना होगा। यहाँ पर ग्रुप दिया गया है, ग्रुप फर्स्ट में यदि आप दौड़ लेते हैं तो 60 अंक प्राप्त करेंगे, अगर ग्रुप सेकंड में दौड़ते हैं तो 48 अंक आपको मिलेगा। यहाँ पर दिया हुआ है ग्रुप फर्स्ट के लिए कम से कम 5 मिनट 30 सेकंड तक में आपको दौड़ लेना होगा और 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड में दौड़ते हैं तो आप ग्रुप सेकंड में आएंगे और 48 अंक मिलेंगे। बीम पुल यूपीएस यहाँ पर दिया हुआ है, नंबर और अंक दिया हुआ है, कितने नंबर पर कितने अंक मिलेगा। इधर 9 फीट डिच दिया हुआ है, क्वालिफाई के लिए अनिवार्य है या आवश्यक है। जिग जैग बैलेंस भी क्वालिफाई के लिए अनिवार्य है। इसके लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी तो यहाँ पर आप देख लीजिए, admit card, photograph, educational certificate, domicile certificate, caste certificate, religion certificate, school character Certificate, character certificate, यहाँ पर अनमैरिड सर्टिफिकेट और रिलेशनशिप सर्टिफिकेट, साथ में एनसीसी सर्टिफिकेट यदि एप्लीकेबल होगी तो ये ज़रूरत पड़ेगी। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत पड़ेगी if applicable, और एफिडेविट की ज़रूरत पड़ेगी। Single bank account, PAN card and Aadhaar card की ज़रूरत पड़ेगी। इसके नीचे कुछ स्पेशल इंस्ट्रक्शंस दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके आप आसानी से इसको पढ़ लेंगे पूरे इंस्ट्रक्शंस को। नीचे वार्निंग भी दी गई है, इसको भी आप देख लेंगे। इसके नीचे दिया हुआ है 8 नंबर में recruitment into the army is free service. इसका मतलब ये हुआ कि आर्मी में भर्ती फ्री है बिल्कुल। और कैंडिडेट को सलाह दी जाती है कि वो किसी भी व्यक्ति को ब्राइब यानी कि घूस भर्ती के लिए न दे, ये बिल्कुल मेरिट के आधार पर भर्ती की जाएगी। आगे बताया है कि सिलेक्शन प्रोसेस भर्ती के दौरान सभी चरणों में कंप्यूटराइज्ड है और ट्रांसपेरेंट भी है, इसीलिए कैंडिडेट को सलाह दी जाती है कि वो फ्रॉड होने से बचें, यानी कि वो किसी को भी घूस ना दे, क्योंकि वो किसी भी प्रकार से हेल्प किसी भी स्टेज में नहीं कर सकेंगे। नीचे भी दिया हुआ है, आप इसको आसानी से पढ़ सकेंगे। यहाँ पर टैटूज के बारे में दिया हुआ है, आप इसको भी पढ़ लेंगे आसानी से। नीचे भी आप पूरी तरह से पढ़ लेंगे। यहाँ पर किसी भी जानकारी के लिए आप इस टेलीफोन पर, जो कि RO Mhow का नंबर है, आप इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर Disclaimer दिया हुआ है, नीचे प्लस दिया हुआ है Mhow MP, dated यानी कि 18 जनवरी 2021 को जारी किया गया है। SD Baljeet Singh colonel director recruiting army recruiting office Mhow से जारी किया गया है। तो ये था जो रैली भर्ती के लिए notification army recruiting office Mhow से जारी किया गया है। इसके बारे में मैंने कंप्लीट जानकारी आपको दे दिया। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन या कोई भी प्रश्न है तो नीचे comment के थ्रू पूछ सकते हैं, इसका reply as soon as possible दिया जाएगा। I hope ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके रखें, ताकि इसी प्रकार से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thanks for watching this video.